Gwalior के फूलबाग Gopal Mandir में Janmashtmi के अवसर पर भगवान राधा कृष्ण का श्रृंगार करीब 100 करोड़ रुपए से अधिक की ज्वेलरी से किया जाएगा। सिंधिया राजवंश की प्राचीन ज्वेलरी मध्य भारत की सरकार के समय Gopal Mandir को सौंप दी गई थी। इन बेशकीमती ज्वेलरी में हीरे और पन्ने जड़े हुए हैं। ज्वेलरी को हर साल जिला कोषालय से कड़ी सुरक्षा के बीच मंदिर लाया जाता है। ज्वेलरी की लिस्टिंग के बाद उसका वज़न किया जाएगा, जिसके बाद गंगा जल से धोने के बाद भगवान को पहनाया जाएगा। सुरक्षा के लिए Janmashtmi के दिन यहाँ 200 से अधिक पुलिस जवान तैनात किए जाते हैं। मंदिर के इतिहास में पहली बार कोरोना संकट के चलते इस बार मंदिर के अंदर श्रद्धालुओं को प्रवेश नहीं दिया जाएगा। श्रद्धा के बाद, श्रृंगार के बाद भगवान के दर्शन Facebook के जरिए लाइव कराए जाएंगे। निगमायुक्त संदीप माकिन के अनुसार 12 अगस्त को सुबह बैंक से लॉकर से भगवान के गहने निकालकर उनका श्रृंगार किया जाएगा। गहनों की सुरक्षा के लिए पुलिस जवानों की तैनाती होगी, साथ ही सीसीटीवी कैमरे के जरिए भी निगरानी की जाएगी। कृष्ण जन्म के बाद रात 12 बजे ही इन जेवरातों को ट्रेजरी खुलवाकर उसमें रखवाया जाएगा और दूसरे दिन सुबह इन्हें दोबारा से बैंक लॉकर में रखवा दिया जाएगा। 100 करोड़ की कीमत के इन गहनों को सिंधिया रियासत द्वारा बनवाया गया था। इस मंदिर में राधा कृष्ण की प्रतिमाओं के लिए बहुमूल्य रत्नों से जड़ित सोने के जेवरात एंटिक होने के कारण इनका बाजार मूल्य 100 करोड़ से अधिक आंका जाता है। भगवान के जेवरातों में राधा कृष्ण का सफ़ेद मोती वाला पंचगढ़ी हार, सात लड़ी हार जिसमें बासठ असली मोती और पचपन पन्ने लगे हैं। कृष्ण भगवान सोने के तोड़े तथा सोने का मुकुट, राधा जी का ऐतिहासिक मुकुट राधा जी का ऐतिहासिक मुकुट जिसमें पुखराज और माणिक जड़ित के साथ बीच में पन्ना लगा है। ये मुकुट लगभग तीन किलो वजन का है। राधा रानी के मुकुट में 16 ग्राम पन्ना रत्न लगे हुए हैं। श्रीजी तथा राधा के झुमके, सोने की नथ, कंठी, चूड़ियां, कड़े इत्यादि हैं। भगवान के भोजन के लिए सोने चांदी के प्राचीन बर्तन भी हैं। साथ ही भगवान की समय, इत्रदान, पिचकारी, धूपदान, चलनी, सांकड़ी, छत्र, मुकुट, ग्लास, कटोरी, कुंभकर्णी, निरंजनी आदि भी है। भगवान राधा कृष्ण को गहने पहनाए जाने से पहले इन्हें गंगाजल से साफ किया जाता है। Gopal Mandir में स्थापित भगवान राधा कृष्ण की प्रतिमा को इन ज्वेलरी से सुसज्जित करने की परंपरा आज़ादी से पहले की है। उस समय सिंधिया राज परिवार के लोग व सियासत के मंत्री, दरबारी व आम लोग Janmashtmi पर दर्शन को आते थे। उस समय भगवान राधा कृष्ण को इन ज्वेलरी से सजाया जाता था। आज़ादी के बाद मध्य भारत की सरकार बनने के बाद Gopal Mandir और उससे जुड़ी संपत्ति जिला प्रशासन व निगम प्रशासन की अधीन हो गई। उसके बाद से तत्कालीन आयुक्त इस परंपरा का पालन कर रहे हैं। फूलबाग स्थित राधा उसके बाद तत्कालीन आयुक्त इस परंपरा का पालन कर रहे हैं। फूलबाग स्थित राधा कृष्ण मंदिर को रंग बिरंगी रोशनी से सजाया गया है। यहाँ हर साल Janmashtmi पर करीब दो लाख श्रद्धालु दर्शन करने आते थे, लेकिन इस बार भगवान ऑनलाइन दर्शन देंगे।
आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।